नमस्कार विंद्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैश्रिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को वीडियो कॉन्फरेंस के जरिये आयुशमान भारत डिजिटल स्वास्त मिशन की शुरुआत कर दी इसके साथे देश स्वास्त विवस्था को नहीं दिश्या मिलेगी देश की बैंकिंग प्रणाली से लेकर आधार और अन्य सेवाओं के डिजिटल लोन डिजिटल होने के बाद देश के लोगों को कई तरह की सुविधाएं बड़ी आसानी से मिल रही हैं इसी तरह से देश की स्वास्वेवस्था भी डिजिटल होग जिसमें उनके बारे में सभी तरह की मेडिकल जानकारी सेव की जाएगी उमीद की जा रही है कि इससे देश की स्वास्था सेवाओं में बड़ा बदलाव आ सकता है अब आप जालनीजे कि इन सेवाओं का लाब आपको कैसे मिलेगा तो हर व्यक्ति की हेल्थ आइडी में उ जरूरत नहीं पड़ेगी अगर किसी व्यक्ति को गंभीर बिमारी है तो उसके बारे में भी इस आइडी में जानकारी रहेगी इससे डॉक्टर इलाज के समय उस बिमारी और उससे होने वाले साइड एफेक्ट के बारे में भी पता कर सकेंगे कुल मिलाकर इसमें आपकी हे प्रारंबिक चरण में इस योजना को 6 केंद्र शासत प्रदेशों में लागू किया जा रहा है एंडी एच एम के तहट प्रतियक नागरिक की एक हेल्थ आइडी होगी जो उनके हेल्थ अकाउंट के रूप में भी कारे करेगी एक अप्लिकेशन के मदद से व्यक्तिगत हे और देखा जा सकता है इसमें हर मरीज का डेटा होगा जिसका उपयोग हेल्थ केर प्रफेशनल रजिस्ट्री और हेल्थ केर फैसिलीटी रजिस्ट्री भी कर सकेंगे डॉक्टरों के अलावा अस्पतालों और स्वास्त सिवा प्रादाताओं के लिए व्यवसाइब में भी इससे आसानी होगी